हेलो गाइस, इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 8 electromagnetic waves. सबसे पहले हम समझते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स क्या होती है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वो वेव्स है जिसमें electric field and magnetic field vibrate करती है एक दूसरे के परपेंडिकुलर और साथ ही साथ to the direction of propagation of the wave. तो इस तरह से हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को शो कर सकते हैं। ये हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई और ये हमारी मैग्नेटिक फील्ड हो गई, दूसरे के, एक दूसरे के परपेंडिकुलर वाइब्रेट कर रहे हैं, साथ ही साथ ये दोनों डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन के भी परपेंडिकुलर वाइब्रेट कर रहे हैं। इसके बाद इसके इंट्रोडक्शन को देखते हैं हम। तो in chapter 4 we learn that an electric current produces magnetic field and that two current carrying wires exert a magnetic force on each other. हमने चैप्टर 4 में देखा था एक करंट कैरिंग वायर है, इसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है और अगर दो मैग्नेटिक, दो करंट कैरिंग वायर्स हैं तो they will exert magnetic force on each other. ये हमने चैप्टर 4 में देखा था। तो कहने का मतलब electric current produces magnetic field. इसके बाद further in chapter 6 we have seen that a magnetic field changing with time give rise to an electric field. तो हमने ये भी देखा था चैप्टर 6 में कि अगर हमारे पास वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड है जो टाइम के साथ वेरी कर रही है तो उसमें क्या प्रोड्यूस होगा, it will produce a electric field, but this electric field will be different to our conventional electric field. जो हमारी चार्जेस जो फील्ड प्रोड्यूस करते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्जेस, उससे ये फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड जो डेवलप हुई उससे डिफरेंट होगी। फॉर एग्जांपल ये क्लोज लूप होगा इलेक्ट्रिक फील्ड और इसकी प्रॉपर्टीज़ भी हमारे इलेक्ट्रिक फील्ड से, कन्वेंशनल इलेक्ट्रिक फील्ड से डिफरेंट होगी। ये सारी बात हमने उस चैप्टर में डिस्कस करी थी। Next, is the converse also true? तो changing magnetic field electric field produce कर रही है, तो क्या changing electric field, changing electric field भी क्या मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी? Does an electric field changing with time give rise to a magnetic field? तो यही क्वेश्चन जेम्स क्लर्क मैक्सवेल ने पूछा और उन्होंने आर्ग्यू किया that this was indeed the case. Not only an electric current but also time varying electric field generates magnetic field. यानी कि ना सिर्फ एक changing varying magnetic field electric field produce करती है, बट एक वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड भी, वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या करेगी, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगी। ठीक है, इसके बारे में हम चैप्टर में देखेंगे कि उन्होंने किस तरह से ये आर्ग्यूमेंट दिया, क्यों ये आर्ग्यूमेंट दिया और इसको कैसे हर्ट्ज ने इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव करके दिखाया। इसके बाद While applying the Ampere circuital law to find magnetic field at a point outside a capacitor connected to a time varying current, Maxwell noticed an inconsistency in the Ampere circuital law. तो जब मैक्सवेल एक कैपेसिटर के आउटसाइड एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट कर रहे थे with the help of एम्पेयर सर्किटल लॉ, तब उन्हें इसमें इनकंसिस्टेंसी दिखी। वो क्या थी उसे समझते हैं। तो देखो, सपोज इस पॉइंट पे वो एक पॉइंट आउटसाइड इस कैपेसिटर के, यहाँ पर वो एम्पेयर सर्किटल लॉ अप्लाई कर रहे थे। वो कैसे करेंगे अप्लाई, तुम्हें पता है एम्पेयर सर्किट लॉ के लिए हम सबसे पहले क्या कंसिडर करते हैं, एक क्लोज लूप, ठीक है, क्लोज लूप है और ये ओपन सरफेस है। सबसे पहले हमने जो क्लोज लूप कंसिडर किया, कुछ ऐसा क्लोज लूप कंसिडर किया, हमने पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड निकाल रहे हैं, ठीक है, क्लोज लूप ऐसा कंसिडर किया। अब इस पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगी तो हमें पता है एम्पेयर सर्किट लॉ से, तो integral of B dot D L is mu naught times I, ठीक है। तो line integral of this magnetic field around this close path वो कितना होगा, वो किसके इक्वल होगा, कितना करंट, कितना करंट इस सरफेस को थ्रेड करता हुआ निकल रहा है, ठीक है। फिर से एक बार बताता हूँ, magnetic field around this close loop, ठीक है, कितनी मैग्नेटिक फील्ड इस क्लोज लूप के अराउंड होगी, वो कितना होगा, कितना करंट इसको टीयर करता हुआ निकल। अब देखो, अगर सरफेस कैसा है, लेकिन अगर सरफेस जो हमने ओपन सरफेस लिया है वो कुछ इस तरह से भी तो हो सकता है, तो क्लोज पाथ ये रहा और जो हमारी सरफेस है वो कैसी है, इस तरह से कुछ, ठीक है, सरफेस इस तरह, ओपन सरफेस हमारी इस तरह से। तब इस केस में कितना करंट थ्रेड करता हुआ निकल रहा है, देखो सरफेस बस यहाँ पर है, ओपन सरफेस यहाँ है, ठीक है। अगर ये थ्री डी डायग्राम होता तो आपको बेटर तरीके से समझ आता कि ये थ्री डी क्या कहना चाह रहा है ये यहाँ पर। तो इस सरफेस में जो करंट थ्रेड करता हुआ निकल रहा है, देखो अब कैपेसिटर के बीच में तो गैप है, ठीक है, यहाँ पर कितना करंट पास हो रहा है, तो इसमें से कोई भी करंट थ्रेड करता हुआ नहीं निकल रहा है, ठीक है। तो जो इसमें mu dot B D L क्या आ जाएगा, mu dot B D L is, क्योंकि करंट तो ज़ीरो है, तो मैग्नेटिक फील्ड कितनी आ जाएगी इस केस में, ज़ीरो आ जाएगी। बट हमें पता है कि यहाँ पर पी पॉइंट पे तो मैग्नेटिक फील्ड है, और हमने इस केस में देखा था तो इस केस में तो मैग्नेटिक फील्ड नॉन ज़ीरो आ रही थी, जब हमने जो ओपन सरफेस है हमारा उसको कुछ इस तरह से कंसिडर किया था। बट ओपन सरफेस जब हमने इस तरह से कंसिडर किया कुछ, तो मैग्नेटिक फील्ड ज़ीरो आ रही है। तो यही थी वो इनकंसिस्टेंसी जिसकी वजह से, अ, एम्पेयर सर्किट लॉ यहाँ पर, अ, रिजल्ट नहीं दे रहा था। तो इसके लिए उन्होंने मैक्सवेल ने क्या सजेस्ट किया उसको देखते हैं। तो मैक्सवेल ने सजेस्ट किया कि इसके बाद he suggested the existence of an additional current called by him the displacement current to remove this inconsistency. तो उन्होंने सजेस्ट किया कि फ्री स्पेस था, जो गैप था कैपेसिटर के बीच में, उसमें क्या हो रहा है, उसमें डिस्प्लेसमेंट करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, एक दूसरा करंट फ्लो हो रहा है डिस्प्लेसमेंट करंट, ये उन्होंने ऐड किया और इससे हम एम्पेयर सर्किट लॉ को फिर उन्होंने कंप्लीट भी किया। Maxwell formulated a set of equations involving electric and magnetic field and their sources, the charge and current densities. This equation are known as Maxwell equation. तो मैक्सवेल ने इक्वेशन फॉर्मुलेट करी जिसमें इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड इन्वॉल्व थे, उनके सोर्सेज, चार्ज और करंट डेंसिटीज, और इसको हम मैक्सवेल इक्वेशन कहते हैं, जिसे हमें चैप्टर में आगे स्टडी करना है।
Together with the Lorentz force formula they mathematical express all basic law of electromagnetism. तो मैक्स लॉरेंस फोर्स फॉर्मूले से और मैक्सवेल इक्वेशन से हम सारे लॉज इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के एक्सप्लेन कर सकते हैं। लॉरेंस फोर्स क्या था? लॉरेंस फोर्स आपने देखा था, एक चार्ज है, क्यू चार्ज है, अगर ये क्या कर रहा है, वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, ठीक है, तो इस पर जो फोर्स एक्ट होगा, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में सपोज मैं इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में से प्लेस करता हूँ, तो इस पर टोटल फोर्स कितना एक्ट होगा? The total force will be Q Q E plus V cross B. ये हमने लॉरेंस फोर्स चैप्टर फोर में देखा था। इसके बाद the most important prediction to emerge from Maxwell equation is the existence of electromagnetic waves which are time varying and time varying electric and magnetic field that propagate in space. तो मैक्सवेल ने अपनी इक्वेशन से प्रेडिक्ट किया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के एग्जिस्टेंस को। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स क्या थी? Electromagnetic waves variation in electric and magnetic field जो परपेंडिकुलरली प्रोपोगेट कर रही है to each other and to the direction of propagation. और स्पीड ऑफ लाइट जब हमने कैलकुलेट करी ऑफ दिस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, वो किसके इक्वल आई? वो लाइट की स्पीड के इक्वल आई। यहाँ से मैक्सवेल ने एक कंक्लूजन ड्रॉ किया कि जो लाइट है, क्योंकि लाइट की स्पीड के इक्वल की क्या आ रही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की स्पीड आ रही है, यानी कि जो लाइट है ये भी क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है। तो मैक्सवेल ने क्या कर दिया, मैक्सवेल ने ऑप्टिक्स को, लाइट को, इलेक्ट्रिसिटी को और मैग्नेटिज्म को, तीनों को यूनिफाई कर दिया, इन तीनों डोमेन को यूनिफाई कर दिया। और हर्ट्ज ने 1885 में ये डेमोन्स्ट्रेट कर दिया एक्सपेरिमेंटली कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के एग्जिस्टेंस को एक्सपेरिमेंटली डेमोन्स्ट्रेट कर दिया। और जब मार्कोनी ने और अदर साइंटिस्ट ने इनका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का टेक्नोलॉजी में यूज़ किया, तब इसने कम्युनिकेशन की दुनिया को बदल के रख दिया। तो इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे डिस्प्लेसमेंट करंट, उसके कॉन्सिक्वेंस को, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को और स्पेक्ट्रम ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को।